मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर का जो क्राइटेरिया DSM-5 हमें एक्सप्लेन करता है, उसमें वो एक बात मेंशन करता है प्राइमरीली कि जो भी मेजर डिप्रेशन डिसऑर्डर का पेशेंट होगा वो एटलीस्ट टू वीक से जो है वो सिम्टम्स रिफ्लेक्ट करेगा। किस चीज़ के सिम्टम रिफ्लेक्ट करेगा? या तो सैडनेस ऑफ मूड की या लॉस ऑफ प्लेजर की। तो ये दो चीज़ें जिस वक्त भी कोई क्लाइंट आपके पास आए और वो ये रिपोर्ट करे तो आपके ज़हन में जो पहली चीज़ है वो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर आना चाहिए। तो हम DSM-5 का जो क्राइटेरिया है उसे वन बाय वन डिस्कस करेंगे। उसमें जो क्राइटेरिया ए है उसके में जो वो टाइम लिमिट एक्सप्लेन करता है वो क्या कर रहा है कि टू वीक का पीरियड है जिसके अंदर एटलीस्ट वन सिम्टम होनी चाहिए इन दो में से। वो कौन सी है? डिप्रेस्ड मूड और लॉस ऑफ इंटरेस्ट और प्लेजर। ठीक है, अब अगर एक बच्चा है जो आपके पास आया है, उसके पेरेंट्स आपको रिपोर्ट कर रहे हैं कि टू वीक से they are feeling कि जो बच्चे का मूड है वो डिप्रेस है या वो किसी चीज़ के अंदर इंटरेस्ट नहीं ले रहा, तो that's mean कि आपको मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर के डायग्नोसिस की तरफ जाना है। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है which is important वो ये है कि ये जो नीचे नाइन सिम्टम्स दी हुई हैं इनमें से एटलीस्ट फाइव या उससे ज़्यादा जो है उसको आपने देखना है कि वो बच्चे के अंदर प्रिवेल कर रही हैं या नहीं कर रही। नंबर वन क्या है कि जो डिप्रेस्ड मूड है बच्चे का वो नियरली एवरी डे जो है वो उसके अंदर मौजूद होगा। ठीक है, यानी बच्चा आमतौर पे आपको रिपोर्ट क्या करेगा कि मैं उदासी महसूस करता हूँ, मुझे खालीपन महसूस होता है, मैं ज़िंदगी से नाउमीद हूँ, मैं कुछ कर नहीं सकता, या वो आपके सामने बैठेगा तो वो रोना शुरू कर देगा। ठीक है, या उसकी पेरेंट्स बताएंगे कि ये ज़्यादातर रोता रहता है। ठीक है, तो जो क्राइंग है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बच्चे की नज़र आएगी। या सर्टन टाइम यूँ भी होता है कि क्राई नहीं भी है तो the child is appear to be a tearful. ठीक है, जैसे लगेगा जैसे he is about to cry, तो that sort of thing जो है वो आपको नज़र आएगी। देन जो एक्टिविटीज़ हैं या जो डेली लाइफ में करता है वो उसको जो है उसमें से प्लेजर जो है वो ख़त्म हो जाएगा। जब हम कहते हैं प्लेजर ख़त्म हो जाएगा या खुशी ख़त्म हो जाएगी तो that's mainly mean कि उस बच्चा जो है वो उन एक्टिविटीज़ को करते हुए बर्डनड अप फील होगा। ठीक है, तो this is something कि उसको बिल्कुल लैक ऑफ प्लेजर जो है अपनी रूटीन की एक्टिविटीज़ में नहीं फील होगा। जैसे अगर वो स्कूल जा रहा है तो उसे प्लेजर फील नहीं होगा, घर में कोई आया तो प्लेजर फील नहीं होगा, अगर वो कोई गेम प्ले करने की कोशिश कर रहा है या जा रहा है तो उसमें भी प्लेजर फील नहीं करेगा। He just feel burdened up. Then the third one is के सिग्निफिकेंटली वेट लॉस हो या वेट गेन हो, इन आइदर कंडीशन आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो वेट चेंज आ रहा है बच्चे के अंदर वो उसकी अपनी इंटेंशनल कोशिश से नहीं आ रहा, ठीक है। तो अगर तो इस किस्म का आपको कोई फीचर नज़र आएगा तो वो हम कहेंगे that is happening due to depression. Then insomnia और हाइपरसोमनिया नियरली एवरी डे। अब कुछ लोग कहते हैं जी कि इसको परेशानी से नींद नहीं आ रही, ठीक है, लेकिन आपने ऐसा भी देखा होगा कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा सोते हैं। अगर जो बहुत ज़्यादा सो रहे हैं that is also the indication of depression, ठीक है। तो सिर्फ यही नहीं है कि इंसोमनिया हो सकता है, रादर हाइपरसोमनिया भी जो है वो भी बच्चा एक्सप्रेस कर सकता है। देन साइकोमोटर एजिटेशन और रिटार्डेशन। साइकोमोटर एजिटेशन का क्या मतलब है कि रेस्टलेसनेस, ठीक है, यानी बच्चा कहीं टिक के नहीं बैठेगा, वो बार बार घूमता फिरता रहेगा इधर उधर। लेकिन जो रिटार्डेशन है वो क्या है कि उसके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं होगी कि वो उठ के कोई काम कर सके। जहाँ वो बैठा हुआ है वो कहेगा मुझे कोई ना बुलाए, मुझे कोई ना हिलाए, मैं यहीं पे सारा दिन बैठा रहूँ, ठीक है। You need to be careful कि ऐसा ना हो कि वो सामने वीडियो गेम लगा कर बैठा हुआ है और वो उठ के जाना नहीं चाहता। That is not the psychomotor retardation. Psychomotor retardation ये होगी कि बच्चा बैठा हुआ है एक जगह पे और वो कोई एक्टिविटी में एज सच इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे कि ये साइकोमोटर रिटार्डेशन जो है वो इस बच्चे के अंदर है। Then fatigue और loss of energy nearly every day, कोई भी थोड़ा सा काम करेगा उसे फटीग फील होगी, ठीक है। और अगर जिस तरह हमने भी पहले बात की कि साइकोमोटर रिटार्डेशन है, तो इसका मतलब क्या है कि बेसिकली उसके अपने अंदर एनर्जी वो फील नहीं करेगा for carrying out different things, ठीक। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं इनका आपने ध्यान रखना है। देन फीलिंग ऑफ वर्थलेसनेस और एक्सेसिव और इनअप्रोप्रिएट गिल्ट, ठीक, यानी उसको हमेशा ये आइडिया होगा कि मैं जो हूँ मैं वर्थलेस हूँ, I am a worthless person, I can not do good, I can not perform well, ठीक है। इसी तरह whatever is happen to my family is happened because of me, I am the bad child, that's why my mom is suffering. तो इस किस्म का जो इनअप्रोप्रिएट गिल्ट है या एक्सेसिव वर्थलेसनेस की फीलिंग्स हैं वो इस बच्चे के अंदर बहुत ज़्यादा होंगी, ठीक है। देन उसकी जो अटेंशन और कंसंट्रेशन है और डिसीजन मेकिंग की जो पावर है वो जो है वो क्या होगी, वो कम हो जाएगी, उसकी एबिलिटी कम हो जाएगी। तो बेसिकली वो किसी भी चीज़ के बारे में कोई डिसीजन नहीं ले सकेगा और ना ही वो किसी चीज़ को ऊपर या किसी काम पर जो है वो कंसंट्रेट कर सकेगा। अब इसका हमें पता कैसे चलेगा, जिस वक्त उसकी एकेडमिक परफॉर्मेंस जो है वो पुअर होना शुरू हो जाएगी, तो दैट्स मीन कि जो उसकी कंसंट्रेशन है वो इफ़ेक्ट हो गई है।
Then the last point which is very important but very sensitive, this is about the recurrent thoughts of death, recurrent suicidal ideation without specific plan or with suicide attempt or specific plan for committing suicide. तो ये जो पॉइंट है ये बहुत सेंसिटिव है और इसके बारे में बहुत केयरफुली आपने इंफॉर्मेशन गैदर करनी है, क्योंकि अक्सर बच्चे रिपोर्ट करते हैं कि बेहतर है कि मैं मर जाऊं, ठीक है, मैं सोचता हूँ मैं अपने माँ बाप की ज़िंदगी में ना होता तो अच्छा होता, मैं चाहता हूँ कि मुझे जल्दी मौत आ जाए, मैं पढ़ना नहीं चाहता, मैं मरना चाहता हूँ। तो इस किस्म का अकाउंट अगर आपके पास आए तो ये विश फॉर डेथ जो है ये आपको रिवील होगी। सर्टन टाइम बच्चों के अंदर सुसाइडल आइडिएशंस होती हैं, मैं ख़ुदकुशी करना चाहता हूँ, मैं ख़ुद को मारना चाहता हूँ, मैंने कभी सोचा कि मैं ब्लेड से ख़ुद को मार लूँ, मैंने कभी सोचा मैं रस्सी जो है उससे ख़ुद को लटका लूँ। सम टाइम सिर्फ प्लान होते हैं, ठीक है, लेकिन वो कैरिड आउट नहीं हुए होते। सम टाइम जो प्लान्स होते हैं वो बहुत डिटेल्ड होते हैं, यानी जो बच्चा होता है वो ऑलमोस्ट उन चीज़ों को घर में लाकर रखता भी है। और दूसरी जो एक इम्पॉर्टेंट बात है, पाकिस्तान के अंदर सुसाइड का रेट सबसे ज़्यादा एडोलेसेंस एज में है, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है आपने बहुत केयरफुली जो है वो मॉनिटर करना है कि बच्चे के अंदर सुसाइडलिटी का एलिमेंट ना हो। Then we will move towards the point B, जिसके अंदर हमें पता है कि क्या है कि जितनी भी उसके अंदर सिम्टम्स आ रही हैं उसकी वजह से उसकी फंक्शनिंग लेवल जो है वो इफ़ेक्ट हो रही है, चाहे वो स्कूल में है, चाहे वो घर में है, चाहे वो दोस्तों के साथ है। देन जो सी पॉइंट है कि किसी भी सब्सटेंस की वजह से या किसी और मेडिकल कंडीशन की वजह से जो है ये सारे सिम्टम्स ना आ रहे हों। अब एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है, that is the response to a significant loss. जिस वक़्त अगर बच्चे की लाइफ में कोई नुकसान हुआ हो, जिस तरह उसके पेरेंट्स की डेथ हो गई है तो या उसके किसी क्लोज़ फ्रेंड की डेथ हो गई है, और death is like a natural death, तो जिस वक़्त इस किस्म की कोई वो लॉस को फेस करेगा तो उसकी वजह से सर्टन टाइम बिरीफमेंट का टाइम पीरियड जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो जो बिरीफमेंट है that is happen due to the actual loss. तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो सिम्टम्स आ रही हैं, लॉस हुए हुए कितना टाइम गुजरा है और कल्चरली उसकी मैनिफेस्टेशन कैसे होती है और कितना टाइम जो है वो उसमें मोस्टली वो हील अप हो सकता है, ठीक है। तो आप ये सर्टन टाइम होता है कि एक लॉस हुआ है और उसके बाद डिप्रेशन जो है वो कॉज कर जाए, but that can be the situational और after some time things will be get better. तो इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है कि वो सारा कुछ जो है वो बिरीवमेंट की वजह से ना हो रहा हो। Then the D criteria.
वो क्या है कि जो मेजर डिप्रेशन है उसके साथ किसी किस्म के साइकोटिक फीचर्स ना आ रहे हों, यानी कोई डिल्यूजन्स या हलूसिनेशंस ना आ रहे हों जो कि हम शीज़ो इफेक्टिव में, शिज़ोफ्रेनिया में, डिल्यूजनल डिसऑर्डर में या इस तरह के डिसऑर्डर्स के अंदर क्लासीफाई कर सकें। तो you need to be careful for ruling out that thing too. Then the point is कि कभी भी उसे मैनिक एपिसोड या हाइपोमैनिक एपिसोड ना हुआ हो, क्योंकि अगर ये हुआ होगा तो फिर हम उसे मूड डिसऑर्डर के अंडर क्लासीफाई तो करेंगे, लेकिन डेफिनेटली वो फिर हमें देखना पड़ेगा कि वो बायपोलर वन डिसऑर्डर की तरफ जा रहा है या बायपोलर टू डिसऑर्डर की तरफ जा रहा है। तो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर जो है आमतौर पे इसको हम उस वक्त क्लासीफाई करेंगे जो एपिसोड्स हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ डिप्रेशन के रेफरेंस में ही आ रही हों और कोई हाइपोमेनिया या मेनिया की एपिसोड ना आई हो।